हेलो गाइस, तो कैसे आप लोग, स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में JavaScript ट्यूटोरियल के 36 वीडियो के साथ में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं JSON की। तो अभी क्या करूँगा, सबसे पहले मैं हमारे ब्राउजर पर आ गया और ब्राउजर पर आकर मैं सर्च करूँगा व्हाट इज़ JSON, और JSON का आपको थोड़ा ग्लैंस बता देता हूँ मैं। तो यहाँ पे JSON लिखा तो JSON पे JSON आ गया। JSON is open source standard file format and DataInterchange format that uses human readable text and store data transmission. तो सिंपली JSON क्या होता है, JSON एक तरह का डेटा को सेंड करने का वे है। तो इसमें क्या होता है, जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है उसको हम स्ट्रिंगिफाई करती करके, यानी ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हम हमारे ऑब्जेक्ट को एक एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर पास करते हैं, यानी एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम पर। और इसमें क्या होगा, इसमें हमारे पास काफ़ी सारे JSON के मेथड होते हैं। JSON बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड मेथड है हमारे डेटा का ट्रांसफ़र का, जिसमें क्या होता है, जब भी आपने देखा होगा आप काफ़ी सारी ऐप्स या फिर विंडोज़ की ऐप्स या फिर कोई भी ब्राउज़र के वेबसाइट पर जाते होंगे, तब आप अगर साइन इन या साइन अप करते होंगे तब आपके पास एक ऑप्शन आता होगा जिसमें आपसे वो पूछता होगा कि आप गूगल के थ्रू साइन इन करना चाहते हैं। तो जैसे आप गूगल के थ्रू साइन इन करते हैं तो आपका जो है आपको उस वेबसाइट में साइन अप हो जाते हैं। तो वो किस तरह होता है, सिंपली जब भी आप उस बटन पे क्लिक करते हैं अब साइन अप विद गूगल, तो उसमें क्या होगा, आपकी एक रिक्वेस्ट सेंड होगी गूगल को, और जो भी आपका डेटा आएगा गूगल के थ्रू वो एक JSON फॉर्मेट को फॉर्मेट में आएगा, और वो जो JSON का फॉर्मेट है वो स्ट्रिंगिफाई होके आपका जो डेटा है वो वेबसाइट या फिर जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ करना चाहते हो उसके पास पहुंच जाता है। तो JSON काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला आपको पढ़ के। और जे आने वाले वीडियो में हम JSON को गेट और पोस्ट रिक्वेस्ट और एपीआई के बारे में बात करेंगे, तब भी JSON का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा। और WebDevelopment में JSON एक खजाने की तरह है, आपको काफ़ी ज़्यादा JSON का यूज़ करना पड़ेगा WebDevelopment में। और एजेक्स आगे हम लोग और भी काफ़ी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, तब भी हम JSON के बारे में बात करेंगे। तो JSON आना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप आपका कैरियर WebDevelopment में बनाना चाहते हैं तो। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी के हम JSON को पढ़ते हैं और देखते हैं JSON क्या होता है। हाँ तो गाइस, यहाँ मैं हमारे वी एस कोड में आ गया हूँ, और वी एस कोड में आने के बाद क्या करूँगा मैं, सिंपली ये जो हमारी फाइल पहले से खुली है इसको क्लोज कर दूंगा, और यहाँ पे हमारा एक नई फाइल को क्रिएट करूँगा, और यहाँ पे एक नया फोल्डर क्रिएट करूँगा सबसे पहले मैं, और फोल्डर का नाम रखूँगा मैं JSON और API। JSON और API हम दो टॉपिक के बारे में बात करेंगे आने वाली वीडियोस में। तो एक फोल्डर मैं क्रिएट कर देता हूँ, और इसमें सबसे पहली फाइल लिखूँगा JSON dot HTML, और इसके बाद जैसे एक एक्सक्लेमेशन मार्क लगा के हमारा जो बॉयलर टेम्पलेट होता है HTML का वो क्रिएट कर लेता हूँ, और टाइटल में मैं लिखूंगा JSON एग्जाम्पल, और यहाँ पे JSON एग्जाम्पल लिख के हमारे इस HTML फाइल को लाइव सर्वर पर ओपन कर देता हूँ मैं, और यहाँ पे इंस्पेक्ट करके हमारा जो कंसोल है उसको ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हमारा कंसोल को भी यहाँ पे ओपन कर लिया है। और अब क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पे वापस हमारे HTML में आ गया हूँ और एक स्क्रिप्ट टैग यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ, और स्क्रिप्ट टैग के अंदर सिंपली एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा my object is equals to, और सबसे पहली फील्ड लिखूंगा मैं नेम, नेम तो उसमें लिखूंगा name is equals to Mohit, name नेम आएगा मोहित, उसके बाद आएगा चैनल, चैनल सब्सक्राइब, और उसके बाद एक और फील्ड क्रिएट कर देता हूँ मैं, लिंक्डइन फॉलो। लिंक्डइन फॉलो तो यहाँ पे मैंने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया मैं ओबीजे नाम से, और इस ऑब्जेक्ट को कॉपी करके सिंपली मैं इसको कंसोल में अगर प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ, देन मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करके माई ओबीजे को प्रिंट करता हूँ, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे सिंपली मैंने जो ऑब्जेक्ट क्रिएट करा था वो हमारे सामने आ जाएगा, जिसमें लिखा हुआ name Mohit channel subscribe LinkedIn follow. और अब क्या करूँगा, अब मैं आपको बताता हूँ JSON क्या होता है। तो JSON क्या होगा, सिंपली हम इस पूरे ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंगिफाई कर देंगे। तो JSON को क्रिएट करने के लिए सिंपली अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, let JSON OBJ is equals to, यहाँ पे सिंपली आपको JSON लिखना पड़ेगा, JSON और JSON डॉट स्ट्रिंगिफाई एक फंक्शन होता है, और इस जो JSON डॉट स्ट्रिंगिफाई फंक्शन है उसमें जो भी ऑब्जेक्ट को आपको JSON क्रिएट करना है वो ऑब्जेक्ट पास करना है। तो सिंपली आप माई ओबीजे को पास कर दीजिए। आपको ध्यान रखना है कि, अ, JSON क्रिएट करते टाइम जब आप JSON क्रिएट करेंगे, अ, जो फंक्शन है फंक्शन स्ट्रिंगिफाई, जो हमारा फंक्शन है stringify, takes object as parameter. मैंने एक कमेंट भी डाल दिया, उसमें लिखा फंक्शन है हमारा जो स्ट्रिंगिफाई फंक्शन है वो सिर्फ एक ऑब्जेक्ट ही एज अ पैरामीटर लेता है। और अब क्या करूँगा, अब सिंपली मैं अगर आपको कंसोल डॉट लॉग करके JSON ऑब्जेक्ट अगर आपको प्रिंट करा के दिखाऊँ तो आप देखना कि यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट वाला कंसोल डॉट लॉग है वो एक ऑब्जेक्ट है, लेकिन जो हमने सेकंड कंसोल डॉट लॉग अगर प्रिंट करा के दिखाया 58 लाइन पे, तो आप देखो ये हमारा एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया। और मैं आपको अगर इसका टाइप भी चेक करता हूँ तो आप लिखूंगा टाइप ऑफ, टाइप ऑफ अगर JSON लिखता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे स्ट्रिंग लिखा हुआ है, और सिंपली इधर अगर मैं टाइप ऑफ लिखता हूँ तो यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारा स्ट्रिंग और ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ गया है। और यहाँ पे मैं टाइप ऑफ हटा देता हूँ और यहाँ पे से भी मैं टाइप ऑफ हटा देता हूँ। अभी आप देखिए सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्ट हो गया और स्ट्रिंग हो गया। तो आप सोचेंगे कि हमारा जो, हम जो हमारा डेटा है वो एक ऑब्जेक्ट के जैसे भी ट्रांसफर कर सकते हैं। सबसे पहले माय ऑब्जेक्ट लिखो, फिर नेम पास कर दो, चैनल पास कर दो, और जितनी भी फील्ड है वो एक ऑब्जेक्ट की हम पास कर सकते हैं। लेकिन हम स्ट्रिंगिफाई क्यों करते हैं, हम JSON में ही हमारे डेटा को, अ, सेंड ट्रांसफर क्यों करते हैं। तो इस हमारा जो ऑब्जेक्ट होता है, जब भी हम एक बड़े प्रोजेक्ट पे काम करते हैं या फिर एक लाइव डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पे काम करते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ डेटा होता है, millions trillions amount of data होता है यूजर्स का, तो सिर्फ इसमें लिमिटेड फील्ड नहीं होती, उसमें काफ़ी सारी फील्ड होती है। जैसे कि एक नेम फील्ड होगी, चैनल फील्ड होगी, लिंक्डइन फील्ड होगी। अगर आप आपका एक पोर्टफोलियो क्रिएट करोगे और एक पोर्टफोलियो का ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे तो उसमें सिर्फ आपकी लिमिटेड फील्ड तो नहीं हो सकती, आपका नाम, आपकी एज, ऐसी फील्ड नहीं हो सकती। आपकी एक फील्ड होगी एजुकेशन। उस एजुकेशन फील्ड आप जो क्रिएट करोगे माई ऑब्जेक्ट, जैसे अगर मैं यहाँ पे एक क्रिएट करता हूँ, एक फील्ड क्रिएट करता हूँ जैसे एजुकेशन और उस एजुकेशन फ़ील्ड में एक लिस्ट क्रिएट कर सकता हूँ मैं, जैसे कि वन टू थ्री फोर कुछ भी क्रिएट कर सकता हूँ। और एक और फ़ील्ड में क्रिएट कर सकता हूँ सोशल। तो सोशल फ़ील्ड में मैं उस लिस्ट की जगह एक और ऑब्जेक्ट के अंदर एक और ऑब्जेक्ट भी क्रिएट कर सकता हूँ। तो उसके अंदर मैं सोशल के अंदर क्रिएट कर सकता हूँ फेसबुक। और फेसबुक में क्या करूँगा, फेसबुक में सिंपली मैं कर दूंगा फेसबुक लाइक, और एक और करूँगा मैं इंस्टाग्राम फॉलो। तो आप देखिए हमारा जो ये जितनी भी चीज़ है वो एक काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया और इस कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को सेंड करना काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है किसी सर्वर पे, और एक इस कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को सेंड करने में काफ़ी ज़्यादा मेमोरी यूज़ होती है और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है इस कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को सिक्योर करने में। अगर आपने क्रिप्टोग्राफी पढ़ी हो तो आपको पता होगा कि जब भी हम डेटा ट्रांसफर करते हैं तो अटैकर्स की बहुत ज़्यादा खतरा रहता है, यानी थर्ड पार्टी अटैक कर सकती है। तो JSON एक ऐसा वे है जिसको ईजिली क्रैक नहीं कर सकता कोई भी, और ईजिली हम हमारा जो JSON का डेटा है उसको पास कर सकते हैं स्ट्रिंग के जैसे। तो आप देखिए यहाँ पे स्ट्रिंग हो गया है, और अगर मैं वापस इस स्ट्रिंग वाले, तो अब क्या होगा, सिंपली मेरा जो ऑब्जेक्ट है इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया। अब हम इस स्ट्रिंग को कैसे भी पास कर सकते हैं, और अगर जिस जगह आपको स्ट्रिंग को पास करना है, जामनी आपने जैसे इस स्ट्रिंग को पास कर दिया JSON डेटा को और वो डेस्टिनेशन पहुंच गया, अब आपको उस डेस्टिनेशन पर वापस उस स्ट्रिंग को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए आपके पास एक और फंक्शन होता है, उसमें हमारे पास होता है पार्स मेथड। तो इसमें क्या होता है, JSON हमारा होता है मेथड पार्स JSON. तो सिंपली पार्स JSON में क्या होता है, अगर मैं आपको वापस क्रिएट करूँ let JSON parse is equals to, इधर वापस देखो JSON डॉट पार्स, और इसके अंदर हमारा जो JSON की स्ट्रिंग है उसको अगर मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, यानी JSON ऑब्जेक्ट की जो स्ट्रिंग उसको पेस्ट कर दिया हमने, और console console dot log console dot log में मैं करूँगा JSON पार्स वाला ऑब्जेक्ट को पेस्ट कर दूंगा, और उसका टाइप भी आपको बताऊंगा, टाइप ऑफ का यूज़ करके। यहाँ पे टाइप ऑफ JSON पार्स भी मैंने कर दिया है, और यहाँ पे हमारी एरर आ गई है, उसको मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ एरर को भी। अब हमने एरर को भी रिजॉल्व कर दिया है। तो आप देखिए सबसे पहले हमने ऑब्जेक्ट को क्रिएट करा, फिर उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करा हमारे JSON डॉट स्ट्रिंगफाई का यूज़ करके, और वापस उस इस स्ट्रिंग को एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर दिया JSON डॉट पार्स का यूज़ करके। तो इस तरह आप किसी भी JSON डेटा को यूज़ कर सकते हो, उसको एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो, स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हो। और तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना है। आज की वीडियो में हमने JSON को देखा किस तरह से JSON को एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं, किस तरह से JSON डॉट स्ट्रिंगिफाई और किस तरह से JSON डॉट पार्स काम करता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर अभी तक भी आपने हमारे JavaScript ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी जाकर हमारे JavaScript ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट को भी एक्सेस कर दीजिए और आप JavaScript में मास्टर हो सको। तो भाई मिलते हैं आपको JavaScript ट्यूटोरियल की एक नई वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे APIs के बारे में और, और भी JSON को समझेंगे और सीखेंगे। और तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग कीप एक्सप्लोरिंग। जय हिंद।